हेलो दोस्तों, Rana Classes में आपका स्वागत है। तो आज मैं बिहार के में वैकेंसी जो होगी आने वाली है उसको बारे में बताऊंगा। तो क्या है, इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखें, पसंद आने पर लाइक्स, नए लोग सब्सक्राइब और बेल का आइकन बटन दबाना ना भूलेंगे। तो राजस्व विभाग में इकतीस हज़ार दो सौ नब्बे पदों पर बहाल होंगे कर्मी। पूरा मामला विस्तार से देखते हैं। आज आप हिंदुस्तान के पेपर में भी देख सकते हैं, पटना एडिशन में। राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग के अधीन संविदा पर इकतीस हजार दो सौ नब्बे नवसृजित पदों पर बहाली का रास्ता साफ हो गया है। इस बाबत राज्य सरकार ने जारी गजट में पूरी जानकारी स्पष्ट कर दी है। बहाली के लिए विभागीय स्तर पर रोस्टर क्लियरेंस आदि का काम भी पूरा हो गया है। राज्य में विशेष सर्वेक्षण कार्यक्रम व राष्ट्रीय भू अभिलेख व प्रबंधन कार्यक्रम को चालू रखने के लिए ये बहालियाँ की जा रही है। तो किस लिए की जा रही है? वो जो सर्वे कार्यक्रम है, राष्ट्रीय भू अभिलेख व प्रबंधन कार्यक्रम, उसको चालू रखने के लिए बहालियाँ की जा रही है। इनसे राजस्व मानचित्रों व खतियान के अपडेट करने की प्रक्रिया को काफ़ी मदद मिलेगी। दो वर्ष तक चलने वाली इस योजना पर केंद्र सरकार के भी एक करोड़ एक अरब चौहत्तर करोड़ सात लाख खर्च होंगे। मतलब दो वर्ष तक ये योजना है जो कि चलेगी और उसमें केंद्र सरकार की कितनी राशि खर्च होगी, तो एक अरब चौहत्तर करोड़ सात लाख खर्च होंगे। दो तरह के शैक्षणिक योग्यता रखने वालों की बहाली अमीन के पद पर होगी। पहला है कि सिविल इंजीनियरिंग में डिप्लोमा रखने वाले अभ्यर्थियों से विशेष सर्वेक्षण अमीन का काम लिया जाएगा। इस योग्यता वाले बीस हजार छः सौ उनहत्तर पद पर अमीनों की बहाली होगी। इसके अलावा अमानत में डिप्लोमा व आईटीआई से सर्वेसर सर्वेयर प्रशिक्षण वाले युवकों को भी अमीन की नौकरी मिलेगी। ऐसे डिप्लोमाधारी के बाईस हज़ार नौ दो हज़ार दो सौ संतानवे पद अलग से सृजित किए गए हैं। तो जहाँ तक सिविल इंजीनियरिंग डिप्लोमा का है तो मैं इसको किया हूँ, इसलिए मुझे इस मामले में तो अनुभव है और सर्विस भी किया हूँ सिविल इंजीनियरिंग से। तो इसमें जो परीक्षाएँ या जो तरीका होगी उसको आगे बताऊंगा। अब क्या है, उसके बाद कार्यपालक सहायकों के 1203 पद, कार्यपालक सहायकों के 1203 पद सृजित किए गए हैं। गजट में बंदोबस्त पदाधिकारी व प्रभारी पदाधिकारी के रिक्त छिहत्तर पदों के अलावा सहायक बंदोबस्त पदाधिकारी के 60 पदों और विशेष सर्वेक्षण सहायक बंदोबस्त पदाधिकारी के बारह तीन पदों पर बहाली की की जानकारी भी दी गई है। बाईस हज़ार दो हज़ार दो सौ संतानवे कानूनगो भी बहाल होंगे। इनकी योग्यता भी जेई सिविल होगी। तो खासकर जो जूनियर इंजीनियर सिविल किए हुए हैं और वो डिप्लोमा किए हुए हैं और वो मान्यता प्राप्त संस्थान से किए तो उनके लिए तो काफ़ी बेहतरीन मौका है। और बिहार में जहाँ तक बहाली होती तो यही सिविल इंजीनियरिंग की ही मेनली बहाली होती है। और क्या क्या है? कंप्यूटर ऑपरेटरों की अड़तीस पदों पर बहाली होगी। लिपिक प्रधान लिपिक के सत्तर पद, मोहरिर के दो सौ चौरानवे, विशेष सर्वेक्षण लिपिक के चौबीस सौ छः पदों के अलावा बारह सौ तीन I T Y भी शामिल हो, बहाल होंगे। कंप्यूटर ऑपरेटर को भी अड़तीस पदों पर बहाली होगी। सभी अंचलों में IT manager, data operator की बहाली से ऑनलाइन कार्यों में तेजी आएगी। विशेष सर्वेक्षण सहायक बंदोबस्त पदाधिकारी को जहाँ उनसठ हज़ार रुपये प्रति माह मिलेंगे, वहीं I T Y को सोलह हज़ार एक सौ अट्ठारह रुपये प्रति माह दिए जाएँगे। तो क्या है, इकतीस हज़ार टोटल जो अगर जोड़ा जाए तो इकतीस हज़ार दो सौ नब्बे कर्मी हैं जो कि बहाल होंगे। किस किसमें होंगे तो ये संविदा पर होगी, इसमें कोई कन्फ्यूजन नहीं है कि ये बहाली है जो कि आपको आ, सरकारी होगी, ये कॉन्ट्रैक्ट पर होगी। लिखा हुआ है शुरू में ही कि ये जो भी बहालियाँ होगी और वो इसमें हाँ बीस हज़ार सबसे ज़्यादा कौन सा पद है, बीस हज़ार छः सौ उनहत्तर पदों पर अमीन की बहाली की जाएगी। उसमें जो कि आपको जेई सिविल है, जिन्होंने भी जेई सिविल किया हो और तैयारी कर रहे हैं और उन्हें किसी प्रकार का जॉब नहीं लगा, खासकर गवर्नमेंट जॉब, तो आप इसको आराम से भर सकते हैं, कम से कम तत्काल के लिए तो ये बहुत अच्छा व्यवस्था है। तो मेनली जो पूरा टोटल अगर इसको देखा जाए तो ओवरऑल ये जो है ये सिविल इंजीनियरिंग के लिए ही सबसे ज़्यादा है जो डिप्लोमा किए हुए हैं। फिर भी अगर और सब जो है प्रधान लिपिक प्रधान लिपिक उनके सत्तर पद थे, ये भी उम्मीद है कि इसकी योग्यता भी आगे आने वाले दिनों में पता चले कि डाटा ऑपरेटर की बहाली भी होगी, कंप्यूटर ऑपरेटर भी अड़तीस पद, तो बहुत सारे ऐसा नहीं कि सिविल इंजीनियरिंग सिर्फ है, और भी हैं जिसको बहाली होगी। तो आप इस वैकेंसी को है जो कि कम से कम है जो कि राजस्व विभाग के जो राजस्व एवं भूमि सुधार के विभाग के वेबसाइट है उसको आप बार बार देखते रहें, क्योंकि अगले साल है जो कि और ये क्लियर हो गया कि वैकेंसी आई क्योंकि गजट जारी कर दिया गया है। और ये काम क्या होगा, राजस्व मानचित्रों और खतियान के अपडेट में इससे मदद मिलेगी, आपको सर्वेक्षण कार्य में लगाया जाएगा ज़मीनों के किसकी, क्योंकि सबसे ज़्यादा जो बिहार में जो सबसे ज़्यादा कंप्लेन आता है वो ज़मीन विवाद ही आता है कि किसी ने कहा वो मेरा कब्जा कर लिया तो किसी का बाउंड्री कब्जा है, तो बहुत सारे ज़मीन विवाद हैं, क्योंकि कई तो बहुत विवाद बहुत पुराने अंग्रेज़ों के समय से ही हैं।
तो ये आपके लिए, खासकर बिहार के लोगों के लिए तो काफ़ी अच्छी खबर है, जिनको खासकर सरकारी जॉब नहीं लगा है या तत्काल लगने की तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए भी अच्छी जो है कि आप इसमें तत्काल है जो कि आप व्यवस्था कर सकते हैं। अगर किसी कारणवश नहीं भी हुआ तो ये आगे प्रक्रिया है जो कि चलती रहेगी, क्योंकि सर्वेक्षण का कार्य है जो कि कभी ख़त्म नहीं होगा। तो इसी खबर के साथ आपको धन्यवाद, क्योंकि मैं ऐसी खबरें आप लोगों को देता रहूँगा और जिससे कि आपको बहाली की कहाँ क्या तैयारी करनी है और क्या क्या पोस्ट आई है, तो इसके संबंध में लगातार मैं जानकारी देता रहता हूँ। इसके साथ धन्यवाद।